Hello friends, welcome back to TubeTalk. तो दोस्तों, अगर आप साउथ इंडियन मूवीज़ के हिंदी डब्ड वर्जन्स के फ़ैन हैं तो 18 अप्रैल आपके लिए बहुत ही मज़ेदार दिन होने वाला है, क्योंकि ऐसी चार मूवीज़ वर्ल्ड टीवी प्रीमियर कर रही हैं 18 अप्रैल को अलग अलग चैनल्स पे एक ही टाइम पर, जो अपने अपने जॉनर में बेस्ट मानी जाती हैं। तो दोस्तों, हमने अलग अलग वीडियोस बनाकर इनका रिव्यू कर दिया है ताकि आप डिसीजन बना सकें कि आपको इनमें से कौन सी देखनी है। जहां आपको चार मूवीज़ देखने को आज मिलने वाली हैं, जिसमें आपको देखने को मिलेगी इंस्पेक्टर विक्रम, कन्नम कन्नम कोडियर्थल और इसके साथ साथ jaanu और के पाए राणा सिंघम। दोस्तों, इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं jaanu का, लेकिन हमारे और वीडियोस में आपको बाकी मूवीज़ के रिव्यू भी मिल जाएंगे। तो आइए इस वीडियो में अब शुरू करते हैं jaanu का रिव्यू। दोस्तों, अगर सबसे पहले बात करें jaanu की, तो jaanu 2020 में रिलीज़ हुई थी और ये एक तेलुगु रोमांटिक ड्रामा मूवी है जिसका अब Hindi dubbed version world TV premiere करेगा, जिसकी लीड में आपको देखने को मिलेंगे शर्वानंद और उसके साथ साथ समंथा। दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर यह भी बता दूं कि इस मूवी की IMDb rating है 6.9 की और ऑलमोस्ट 86% गूगल रिव्यूज़ ने इसे लाइक किया था। तो दोस्तों, इस मूवी का जो वर्ल्ड टीवी प्रीमियर है वो 18 अप्रैल को होने वाला है सोनी मैक्स पर दोपहर को 12 बजे, और उसके बाद इसे गोल्ड माइन टेलीफिल्म्स के यूट्यूब चैनल पर भी डाल दिया जाएगा। इस मूवी के अगर प्लॉट की बात करूं तो ये कहानी है रामाचंद्रा और जानकी की, जो 17 साल पहले एक अनकहे रिलेशनशिप में थे और फिर कॉलेज से निकलने के बाद 17 साल के बाद एक रीयूनियन में इनकी दोबारा मुलाकात होती है, जहां रामाचंद्रा अब एक फोटोग्राफर है, अपनी ज़िंदगी में खुश है, वहीं पर जानकी अभी भी वही एक पुरानी सीधी सादी लड़की है। अब जब इन दोनों की मुलाकात इतने सालों बाद होती है और वो आपस में बातें करने लगते हैं, थोड़ा बहुत साथ में वॉक करने लगते हैं, तो उनके बीच में वो पुरानी यादें दोबारा से ताज़ा होती हैं, जो कुछ स्वीट मोमेंट्स आपके लिए क्रिएट करेंगी स्क्रीन पर और जिसके पीछे काफ़ी सारा आपको रोमांटिक दर्द भी छुपा हुआ मिल जाएगा। दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर यह भी बता दूं कि ये एक इमोशनल ड्रामा फिल्म है, तो अगर आप एक south Indian action thriller movies के फ़ैन हैं तो ये मूवी आपके लिए नहीं बनी है। ये सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है जिनको रोमांटिक मूवीज़ देखना पसंद है, क्योंकि वो इसकी कहानी से अंगेज होंगे और अगर उसको वो अच्छे से फील करेंगे तो उन्हें बहुत अच्छा लगने वाला है, क्योंकि इसके अंदर जो मूवमेंट्स स्क्रीन पर इन दोनों ने क्रिएट किए हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। ओवरऑल इस मूवी की कहानी, इसके परफॉर्मेंसेज, ओवरऑल प्रोडक्शन और स्क्रीन प्ले काफ़ी अच्छे से लिखा गया है, तो आप इस कहानी को एंजॉय करते हैं एक स्माइल के साथ और ये एक लिटिल लव स्टोरी जैसा आपको फील देती है। अगर बात करूं इस मूवी के कुछ चैलेंजेस की, तो कहानी को जिस तरीके से लिखा गया है उसको डाइजेस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि टाइमलाइन जो है 17 साल आगे बढ़ा दी गई है, लेकिन फिर भी अब उन मोमेंट्स को दोबारा रिलीव करने में, एक्टर्स को स्क्रीन पर लाने में थोड़ी सी दिक्कत आती ज़रूर महसूस होती है आपको।
लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि अगर आपको इमोशनल रिलेशनशिप मूवीज़ पसंद हैं जिसमें थोड़ा बहुत रोमांस हो, ड्रामा हो, हंसना हो, रोना हो, तो ही आपको ये मूवी पसंद आएगी। अगर आप एक्शन मूवी एक्सपेक्ट करते हैं, कुछ भी एक्शन इसमें आपको देखने को ऐसा नहीं मिलेगा जो आपको अंगेज कर पाए। तो ये सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए मूवीज़ बनी है जो थोड़ी सी इमोशनल मूवीज़ को देखना पसंद करते हैं। तो दोस्तों अगर आप jaanu का वेट कर रहे थे तो ये सोनी मैक्स पर दोपहर को 12 बजे 18 तारीख को रिलीज़ हो जाएगी। हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको मूवी कैसी लगी, क्योंकि हमने आपको अपना रिव्यू दिया है लेकिन हम आपसे भी सुनना चाहते हैं कि आपको ये मूवी कैसी लगी। दोस्तों हमारे और रिव्यूज़ के लिए जो हमने साउथ इंडियन मूवीज़ के हिंदी डब्ड वर्जन जो रिलीज़ होने वाले हैं उनकी जो मैंने और रिव्यूज़ किए हैं और वीडियोज़ में, उन्हें ज़रूर देख लीजिएगा। उसमें आपको पता चल जाएगा कि आपका डिसीजन किस तरफ जाने वाला है और आप कौन सा कंटेंट देखना पसंद करेंगे। Until we get back to the next review, it's goodbye from TubeTalk.